साथियों, महान कन्नड़ लेखक और विचारक गोरूरु रामस्वामी अयंगर जी ने कहा है, शिक्षणवे जीवनद बेलकू, यानी एजुकेशन जीवन के मुश्किल रास्तों में रोशनी दिखाने वाला माध्यम है। आज हमारा देश जब परिवर्तन के एक बड़े दौर से गुजर रहा है, तब उनकी ये बात बहुत ज्यादा प्रासंगिक है। बीते पांच छह साल ये निरंतर प्रयास हुआ है कि हमारी शिक्षा, भारत का एजुकेशन सिस्टम छात्रों को 21वीं सदी की आवश्यकताओं के बीच आगे बढ़ने में भी और मदद करें। विशेष तौर पर higher education में इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण से लेकर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स पर बहुत ज्यादा फोकस किया गया है। भारत को higher education का global hub बनाने के लिए, हमारे युवाओं को कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव हर स्तर पर कोशिश की जा रही है। साथियों, आजादी के इतने वर्षों के बाद भी साल 2014 से पहले तक देश में 16 आईआईटीज थी। बीते छह साल में औसतन हर साल एक नई आईआईटी खोली गई है। इसमें एक कर्नाटका के धारवाड़ में भी खुली है। 2014 तक भारत में नौ ट्रिपल आईटीज थी। इसके बाद के पांच सालों में 16 ट्रिपल आईटी बनाई गई है। बीते पांच छह साल में सात नए आईआईएम स्थापित किए गए हैं, जबकि उससे पहले देश में तेरह आईआईएम ही थे। इसी तरह करीब छह दशक तक देश में सिर्फ सात एम्स देश में सेवाएं दे रहे थे। साल 2014 के बाद इससे दो गुने यानी पंद्रह एम्स देश में या तो स्थापित हो चुके हैं या फिर शुरू होने की प्रक्रिया में है।